शिवधाम मंडी के निर्माण में लगे मजदूरों के पक्ष में सीटू उतर गई है। सीटू के जिला अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह ने कहा कि कंपनी द्वारा वेतन नहीं दिए जाने के कारण कुछ मजदूर जिला मंडी से पलायन करने के लिए मजबूर है। वहीं कई मजदूरों को दैनिक मजदूरी के लिए भटकना पड़ रहा है। मजदूरों की समस्या की भनक लगते ही जिला प्रशासन ने उन्हें पिछले कल कुछ राहत सामग्री रेड क्रॉस सोसाइटी की ओर से वितरित की है, लेकिन सीटू के जिला प्रधान भूपेंद्र सिंह ने कहा कि प्रशासन को कंपनी पर इन मजदूरों का वेतन जारी करने के निर्देश जारी करने चाहिए, क्योंकि ये सब मजदूर हिमाचल सरकार के एक प्रोजेक्ट को बनाने में लगे हैं और मजदूरों को श्रम कानूनों के प्रावधानों के अनुसार हर माह सात तारीख से पहले वेतन जारी करना होता है। उन्होंने प्रशासन की ओर से मजदूरों को बांटी गई राहत सामग्री को कंपनी की जिम्मेदारी पर पर्दा डालने की कार्रवाई बताया है।
हमारे संगठन ने जो आ, मंडी शहर के जो कांगनी धार के अंदर जो आ, एक शिवधाम परिसर का निर्माण हो रहा है, जिसे मुख्यमंत्री की एक तरह से ड्रीम प्रोजेक्ट के रूप में भी प्रचारित किया जाता है, उसके अंदर जो मजदूर एक कंपनी के माध्यम से लगाए गए हैं, उनको पिछले लंबे समय से उनकी जो मजदूरी है, वेतन ना मिलने का जो मामला है वो सामने आया है, जिसका हमारा संगठन उसकी निंदा करता है, आलोचना करता है और सरकार से और विशेष तौर से जो प्रशासन है, श्रम विभाग है, उनसे हमारी ये मांग है कि जो मजदूर वहाँ कार्यरत हैं एक कंपनी के माध्यम से, उनको जल्दी से जल्दी वेतन जो है वो जारी करवाया जाए। हमारा ये मानना है कि ये जो शिवधाम परिसर का जो निर्माण है वो एक निजी कंपनी के माध्यम से किया जा रहा है और ये निजी कंपनी कथित तौर पे जो हमारे देश के जो गृह मंत्री हैं उनके जो बेटे हैं अमित जैसा, उनकी बताई जाती है। और पिछले एक साल में जब से इस शिवधाम का जो निर्माण कार्य शुरू हुआ है, इसमें ऐसे जो मजदूर हैं उनको बदल बदल के दो तीन महीनों के बाद बदल दिया जाता है और जो पुराने मजदूर हैं उनको वेतन नहीं दिया जाता है। और अब भी पिछली जो दिवाली के समय इनको के केवल मात्र तीन तीन हजार रुपये इनके खातों में डाले गए और अभी ढाई हजार डाले गए, जबकि जो मजदूर है जो वहाँ कार्य कार्य करता है उसका बारह हजार से लेकर पंद्रह बीस हजार तक अलग अलग कैटेगरी के अंदर वो सब लोग नियुक्त है। हमारा ये मानना है कि हालांकि पिछले कल प्रशासन ने जो उपायुक्त मंडी है उन्होंने कुछ वहाँ राहत सामग्री वितरित की है, गद्दे दिए हैं, कुछ और, और जो गैस सिलेंडर है वो दिए हैं, मगर हमारा मानना है कि प्रशासन को जो कंपनी है उस पर नकेल कसनी चाहिए, ना कि वो रेड क्रॉस का जो पैसा है उसको जो कंपनी के मजदूर हैं उनको दिया जाए। तो ये कंपनी का दायित्व बनता है, उनकी जिम्मेवारी बनती है और जो एग्रीमेंट कंपनी और सरकार के बीच में इस शिव धाम के निर्माण के लिए हुआ है, उसके तहत ये कंपनी का दायित्व बनता है कि मजदूरों को समय पे वेतन दिया जाए हर महीने की सात तारीख से पहले और उनके ठहरने की व्यवस्था हो। अब सर्दियों का मौसम है, उसमें जो गर्म कपड़े होते हैं, रजाई है, कंबल है, दूसरी व्यवस्था है, हीटिंग व्यवस्था है, उसकी व्यवस्था की जानी चाहिए।